Hello students, welcome to our channel Solution Pharmacy. तो जैसा आप जानते हैं, हम लोग बी फार्मा सेकेंड सेमेस्टर का ऑर्गेनिक केमिस्ट्री पढ़ रहे हैं। हम लोग टॉपिक वाइज चल रहे थे तो IUPAC nomenclature पढ़े थे और IUPAC nomenclature की सीरीज़ में हमारा जो नेक्स्ट कंपाउंड है that is ketones, है ना। हम लोग इसके पहले कुछ पढ़ चुके थे, तो अगला जो हम पढ़ने वाले हैं that is ketone. Ketone क्या होता है? Ketone एक ऐसे कंपाउंड होते हैं जिनको हम कार्बोनाइल ग्रुप के अंदर रखते हैं। और कार्बोनाइल ग्रुप में मेन चीज क्या होती है स्टूडेंट, देखिए ये कार्बन हुआ, इसके दो बॉन्ड पर ओ लगा हो और बाकी के दो बॉन्ड्स खाली हो। अब Ketone के लिए क्या जरूरी है कि ये जो दोनों खाली बॉन्ड्स हैं यहाँ पर आपका आर ग्रुप ही अटैच हो इस तरह से। अगर यहाँ पर आर की जगह कोई दूसरी चीज अटैच है, सपोज are की जगह पर यहाँ पर एच अटैच है, तो इस कंडीशन में ये जो रिजल्टेंट कंपाउंड है ये Ketone नहीं कहलाएगा। तो Ketone जो होते हैं वो कार्बोनाइल कंपाउंड्स होते हैं, ऐसे कार्बोनाइल कंपाउंड्स जिसके दो कार्बन के जो बॉन्ड फ्री हैं उन दोनों बॉन्ड्स पे दो ऑर्गेनिक ग्रुप्स लगे हुए हो। और ये जो कॉमन लैंग्वेज में अगर हम बोले तो ग्रुप्स आर ग्रुप्स मतलब अल्काइल ग्रुप्स लगे हों। तो इनका वर्ड नेम कैसे बनता है स्टूडेंट, जैसे हम इस एग्जांपल को कंसीडर करें तो आप देखिए कार्बन है, डबल बॉन्ड ओ है, तो ये जो सेंटर वाला पोर्शन है ये Ketone हुआ, तो ये हमने नाम लिखा Ketone. एक मिथाइल और ये दूसरा मिथाइल, तो डाई मिथाइल, दो बार मिथाइल हुआ, डाई मिथाइल Ketone. और अगर सीक्वेंसिंग करेंगे वन टू थ्री, तीन कार्बन है तो प्रोपा है ना, और ओन इसके लिए सफिक्स होता है, तो प्रोपानोन। जैसे इसमें आप देखिए सेंटर वाला कार्बन डबल बॉन्ड ओ है ना, वन टू थ्री फोर कार्बन। अगर हम दूसरा साइड से नंबरिंग करते तो वन टू थ्री फोर है ना, तो अगेन छोटा नंबर वाला रूल फॉलो होगा, यहाँ से टू को Ketone की पोजीशन मिल रही है तो ये सही है, है ना। तो अब हमारे पास नाम क्या बना, ये एक आपका मिथाइल ग्रुप, इसके लिए मिथाइल, दूसरी साइड में जो लगा है that is C two H five यानी कि इथाइल, तो नाम बना इथाइल मिथाइल Ketone. और इसका अगर हम नेम देखें तो क्या बन जाएगा, ब्यूटानोन। चार कार्बन है तो ब्यूट, और Ketone के लिए हमने रखा ओन, तो नाम बना ब्यूटानोन। अब देखिए हम लोग इसके रूल्स समझते हैं। तो पहला रूल अगेन वही है, हम लोग को लॉन्गेस्ट चेन सेलेक्ट करनी है विथ कार्बोनाइल कार्बन। हमको इस चेन का लॉन्गेस्ट चेन सेलेक्ट करना है, लेकिन हम लोग लॉन्गेस्ट चेन सेलेक्ट करते हुए भी कार्बोनाइल कंपाउंड को काउंट में लेते हुए लॉन्गेस्ट चेन सेलेक्ट करेंगे। नेक्स्ट हो गया name the longest chain. Longest chain की नेम बनाइए, जैसे यहाँ चार कार्बन हुए तो ब्यूट, है ना। इसके बाद हम लोग को कोशिश करना है कि जो हमारा कार्बोनाइल वाला कार्बन है उसको हम छोटा नंबर दें। जैसे यहाँ आप देखिए वन टू थ्री फोर हो रहा था और ये साइड से वन टू थ्री फोर, यहाँ से ऊपर वाले तरीके से छोटा नंबर टू मिल रहा था, तो हम वहां से नंबरिंग देंगे, है ना। इसके बाद में अगर सेम चीज है कि अगर मान लो दो प्रीफिक्सेस हैं तो हम लोग क्या करेंगे, अल्फाबेटिकल ऑर्डर को फॉलो करेंगे, है ना। जैसे आप एक एग्जांपल यहाँ देखिए, ये ए सबसे पहली चीज हुई लॉन्गेस्ट चेन वन टू थ्री फोर फाइव, है ना। फिर आपने क्या करना है, कार्बोनाइल को नंबरिंग करते हुए करना है वन टू थ्री फोर फाइव और वन टू थ्री फोर फाइव, दोनों साइड से इसको थ्री ही नंबर मिल रहा है। पांच कार्बन की चेन है, रफ वर्क कीजिए, पेंट सिंगल बॉन्ड है, एन सफिक्स होता है ओन, दो वोवेल्स एक साथ नहीं आ सकते तो ई ड्रॉप हो जाएगा, नाम बना पेंटेन ओन, ठीक है। अब ओन की पोजीशन बतानी है, position of one is three, तो नाम बना three dash three hyphen pentanone, नाम बन गया। अब जैसे सपोज हमारे पास और सब्स्टिट्यूशन है, कीटोनिक ग्रुप है लेकिन एक और सब्स्टिट्यूशन है, वो केस में हम लोग क्या करेंगे, तो वो केस में हम लोग अगेन शॉर्टेस्ट नंबर प्रोवाइड करेंगे हमारे Ketone की मॉइटी को। Ketone को जहां से छोटा नंबर मिलेगा हम लोग वो रूल यूज करेंगे, lowest number to carbonyl atom, carbonyl वाले को छोटा नंबर देंगे। तो आप इस केस में देखिए, जैसे one two three four five पांच कार्बन की चेन हुई तो पेंट हो जाएगा, कहीं पर आपको सिंगल बॉन्ड ही दिख रहे हैं, डबल बॉन्ड नहीं दिख रहे हैं, एन हो जाएगा, और कीटोनिक ग्रुप दिख गया सी डबल बॉन्ड ओ, तो फिर ये ओन हो जाएगा, पेंटानोन अपन ने बना लिया है ना। अब देखिए यहाँ साइड से आप नंबरिंग कीजिए one two three four five, तो पेंट पेंटानोन में से जो Ketone पोर्शन है उसको चार नंबर मिल रहा है और नीचे साइड से जाने से दो मिल रहा है, तो ये छोटा नंबर है, ये करेक्ट हुआ टू डैश पेंटानोन। अब आप देखो तो यहाँ पर और एक सब्स्टिट्यूशन प्रेजेंट है, ये विच इज मिथाइल, है ना। तो मिथाइल के लिए कौन सा कार्बन है, चार, करेक्ट नाम हुआ फोर मिथाइल टू पेंटानोन, है ना। इसमें अब देखिए अगर स्टूडेंट दो कार्बोनाइल प्रेजेंट हो तब क्या करोगे, मतलब एक चेन है जिसमें दो बार कीटोनिक ग्रुप प्रेजेंट है, जैसे इसमें आप देखिए एक ये Ketone है, एक ये Ketone है, दो Ketone जब प्रेजेंट हो तो उनको बोलते हैं एल्केन डाइओन, ठीक है। तो नाम भी वैसा ही बनेगा, जैसे यहाँ आप देखिए तो इस स्ट्रक्चर में हमारे पास one two three four five six carbon है। रफ वर्क करेंगे, हेक्स सारे के सारे सिंगल बॉन्ड हैं एन, फिर एक Ketone और एक और Ketone, दो Ketone, तो डाइओन, ठीक है। अब इस डाइओन की पोजीशन बताइए, नंबरिंग कीजिए one two three four five six, ये साइड से कर लीजिए one two three four five six. देखिए दोनों साइड से छोटा नंबर कहाँ मिल रहा है, यहाँ पर मिल रहा है टू एंड फोर और ये साइड से थ्री एंड फाइव, तो करेक्ट नीचे वाला है टू एंड फोर छोटा नंबर है, तो नाम क्या बना two comma four dash hexa dione. Hexadione में आपका क्या हुआ, दो Ketone के पोर्शन के लिए हम लोगों ने दो Ketone के पोर्शन के लिए लिखा डाइओन, देन हम लोगों ने हेक्स, ये ऐसे करके सिक्स कार्बन्स हुए तो हेक्सेन पेरेंट चेन हुई। इसके बाद में आपका आ गया पोजीशंस, तो ये दूसरे नंबर पर और ये चौथे नंबर पर, तो टू और फोर हो गया पोजीशन ऑफ कीटोनिक ग्रुप। तो इस प्रकार से ये नाम बना आपका टू फोर हेक्सेन डाई ओन। अब इसके बाद एक कैटेगरी जो होती है स्टूडेंट दैट इज ईथर्स. तो ईथर्स में कैसा होता है nomenclature समझते हैं हम लोग। ईथर जो होते हैं वो एक ऐसे कंपाउंड होते हैं जिसमें हमारा सेंटर पे ऑक्सीजन होता है। अपन जैसे क्या जानते हैं कि ऑक्सीजन के पास क्या होता है, टू बॉन्ड्स है ना, दैट मीन्स डबल बॉन्ड। अब इसमें अरेंजमेंट कैसा होता है कि एक ऑक्सीजन दो अलग-अलग ऑर्गेनिक ग्रुप्स के साथ में अटैचमेंट हो और इस प्रकार का स्ट्रक्चर बने, then it is known as ether. जैसे आप यहाँ देखिए ये ओ है, उसका ये एक बॉन्ड, ये एक बॉन्ड है ना, और दोनों बॉन्ड पे अलग-अलग ऑर्गेनिक ग्रुप्स लगे हैं। जैसे Ketone में क्या था, ऑक्सीजन है, उसके दोनों बॉन्ड एक ही कार्बन से जुड़े थे, है ना। ये Ketone में केस हुआ था, Aldehyde में हुआ था। अब यहाँ पर क्या है, ऑक्सीजन का दोनों बॉन्ड दो अलग-अलग कार्बन्स से जुड़े हुए हैं, तो इस तरीके के ग्रुप जो होते हैं दे आर ईथर्स. ईथर में दो अल्काइल ग्रुप जुड़े होते हैं, वो भी ऑक्सीजन से, और उनको हम अल्फाबेटिकल ऑर्डर में अरेंज करते हैं और साथ में ईथर वर्ड को ऐड करते हैं। जैसे अगर हम सेम ग्रुप की बात करें, मान लो हमारा ये जो दोनों आर है वो एक ही ग्रुप हो, उस केस में हम डाई को यूज कर लेते हैं इन प्रीफिक्स। जैसे यहाँ आप देखिए ओ है, एक साइड एक आर है, ओ है, दूसरे साइड और एक आर है, तो नाम क्या बना, डाई मिथाइल ईथर। अब यहाँ आप देखिए एक साइड एक आर है, फिर बीच में ओ है, फिर दूसरे साइड आर डैश है, तो नाम क्या बनेगा, मिथाइल के लिए आर डैश, फिर आर के लिए इथाइल हो गया, तो इथाइल मिथाइल ईथर। अब यहाँ पर हम इथाइल को प्रेफरेंस क्यों दिए हैं? बिकॉज अल्फाबेटिकल ऑर्डर में ई पहले आता है, तो ई के वजह से हम इथाइल पहले लिखेंगे, मिथाइल बाद में लिखेंगे। और ईथर्स को नेमिंग करने के लिए जो एग्जैक्ट नेम होता है that is known as alkoxy alkane. अब देखिए इस एल्कॉक्सी एल्केन में स्टूडेंट्स जो एल्कॉक्सी वाला पोर्शन है ये, ठीक है, एल्कॉक्सी वाले पोर्शन में हमेशा हम आर जो है वो स्मॉलर ग्रुप को रखेंगे। तो जो एल्कॉक्सी पोर्शन है वो रिप्रेजेंट करता है हमारा आर। कौन सा वाला आर? स्मॉल वाला आर। जैसा अपन ने इस पोर्शन में देखा, देखिए ये वाला आर में दो कार्बन थे और ये वाला आर में एक कार्बन था, तो स्मॉलर कौन हुआ? ये वाला आर। तो it will be connected with alkoxy, और जो दूसरा पार्ट है दैट विल बी एल्केन। तो जैसे हम लोग नोमेनक्लेचर समझते हैं स्टूडेंट्स, तो हमारे पास ये देखिए आप, ये एक स्ट्रक्चर है जिसमें ये सेंटर वाला ओ हुआ, तो ये जो पोर्शन हमारा ओ हुआ इसके एक साइड आर है और एक ये दूसरे साइड आर है, तो फिर ये स्ट्रक्चर हमारा हो गया क्या? ईथर। ठीक है, ये अपन ने रखा रफ वर्क में। अब इसके बाद हमारे पास एक आर है और ये एक और आर है। ये वाला आर छोटा है क्योंकि यहाँ पर एक ही कार्बन, और ये वाला आर बड़ा, यहाँ पर तीन कार्बन, ये देखिए वन टू थ्री है ना। छोटा वाला आर जो है दैट इज एक कार्बन तो मीथ, बड़ा वाला तीन कार्बन है प्रॉप। अब हमारे पास वर्ड होता है एल्कॉक्सी एल्केन, तो मीथ छोटा है, मीथ के साथ एल्कॉक्सी वर्ड जुड़ेगा तो नाम बना मीथॉक्सी। ठीक है, अब एल्केन तो एल्केन बड़ी चेन के लिए प्रोपेन, ठीक, मिथॉक्सी प्रोपेन। अब बारी आती है कि हम लोगों को अपने ईथर ग्रुप की पोजीशन देनी है, तो हमारे ईथर ग्रुप कहाँ लगा हुआ है? पहले कार्बन से अटैच हुआ है, तो इसलिए हमारा वन मिथॉक्सी प्रोपेन, तो मिथॉक्सी हुआ स्मॉलर ग्रुप और वन हुआ वो पोजीशन जहां से हमारा ओ ग्रुप अटैच है, और ये प्रोप लॉन्ग चेन, तो नाम बन गया वन मिथॉक्सी प्रोपेन। अब इसके बाद हम लोग एक एग्जाम्पल और देखते हैं स्टूडेंट्स। देखिए यहाँ पर आप यहाँ थोड़ा सा देखिए तो आर का अरेंजमेंट यहाँ थोड़ा डिफरेंट है। ये हमारा वो सेंटर वाला ओ है जो ईथर के लिए होता है, ये एक साइड का आर है और ये हमारा दूसरे साइड का आर है। ठीक है, अब आप यहाँ ठीक से काउंटिंग कीजिएगा तो ये ईथर का स्ट्रक्चर अपन को दिखा, ये साइड पे जो आर है ये दो कार्बन वाला है, तो हमारे पास इसके लिए नाम क्या बनेगा, ईथ, ठीक है। और एल्कोक्सी एल्केन के हिसाब से इसका नाम हो जाएगा इथॉक्सी, राइट। अब ऊपर वाला गिनिए, one two three four five six, ठीक है, सिक्स है तो हेक्स, फिर सिंगल बॉन्ड है एन, हेक्सेन, राइट। अब आप देखिए नंबरिंग कीजिए, one two three four five six, और ये एक सब्स्टिट्यूशन, इसको अभी होल्ड पे रखिए। पहले की जो हमारा ईथर है उसकी नंबरिंग हमको करनी है। ईथर वाला जो कार्बन है वो ऊपर से जाएंगे तो पांचवें नंबर पे आ रहा है, नीचे वाले तरीके से जाएंगे तो दूसरे पे आ रहा है, तो नीचे वाला तरीका करेक्ट है, स्मॉलर नंबर। तो टू पे लगा है आपका इथॉक्सी, ये टू नंबरिंग को आगे बढ़ाइए, one two three four five six. आपने नोटिस किया कि पांचवें नंबर के कार्बन पर और एक सब्स्टिट्यूशन है मिथाइल नाम का, तो नाम बन जाएगा टू इथॉक्सी फाइव मिथाइल और फिर ये हेक्सेन, तो करेक्ट नाम बना two ethoxy five methyl hexane, ये होता है इसका करेक्ट नेम। अब इसके बाद हमारे पास इसी सीरीज में एक और टाइप ऑफ कंपाउंड होता है which is known as oxiranes. Oxiranes जो होते हैं वो ईथर ही हैं स्टूडेंट्स, लेकिन साइक्लिक नेचर के होते हैं। अब जैसे सपोज हमारे पास आर ओ आर ऐसा था, है ना, अब थोड़ा डिफरेंस होगा, ये ओ रहेगा लेकिन आर भी रहेगा, दूसरा आर भी रहेगा, लेकिन ये दोनों आर एक दूसरे से भी जुड़े हुए रहेंगे। जैसे यहाँ पर दोनों आर फ्री एंड्स पे थे, यहाँ पर दोनों आर एक दूसरे से जुड़े हुए रहेंगे, तो आपको एक प्रकार की साइक्लिक रिंग मिलेगी। और जब भी हम ऑक्सीरेंस का नॉमेनक्लेचर करेंगे तो हमारे पास वर्ड होता है इपॉक्साइड या एल्कीन डाइऑक्साइड्स। तो एल्काइल ऑक्सीरेंस भी इनका हम नाम बोलते हैं। इस सिस्टम में जो फिक्स्ड रूल है दैट इज ऑक्सीजन को हमेशा वन नंबर देना है। जैसे इस स्ट्रक्चर की आप बात कीजिए, ये ऑक्सीजन से नंबरिंग शुरू होती है ऑक्सीरेंस में। आप ऐसा भी याद रख सकते हो, O for oxiranes, O for oxygen की नंबरिंग वन है ना। यहाँ रूल चेंज है, कार्बन से नंबरिंग नहीं करना, ऑक्सीजन से करना है, वन टू थ्री ऐसा। यहाँ आप देखो ऑक्सीजन वन हुआ, दो कार्बन हुआ तो इथाइल है ना, और ये ऑक्साइड, इथाइलिन ऑक्साइड। अब यहाँ देखो वन टू थ्री, टू वाला जो कार्बन है इस पे आप देखो ये एक चेन है। अब यहाँ पर इथाइल जो है वो साइड चेन में आ जाएगा क्योंकि ये हमारा मेन स्ट्रक्चर है, तो नाम बना टू इथाइल Oxirane. ये ये वाला इथाइल और बाकी चीजें ऑक्सी। यहाँ आप देखिए तो वन टू थ्री, टू वाले कार्बन पर दो अलग अलग मिथाइल लगा, तो नाम बना टू टू डाई मिथाइल ऑक्सीरेन्स, ठीक है। तो ये था स्टूडेंट्स Oxirane का nomenclature. आई होप आपको ये कंटेंट समझ में आया होगा। हमारे नेक्स्ट क्लास में हम लोग एल्डिहाइड्स एंड अदर जो भी हमारे फंक्शनल ग्रुप्स हैं उन सब का हम nomenclature, कार्बोक्सिलिक एसिड, उसके डेरिवेटिव्स, इन सबको पढ़ेंगे। तो आई होप ये कंटेंट आपके लिए यूजफुल रहा होगा। अगर आपको हमारा ये नोट्स चाहिए हो तो प्लीज़ आप हमारा ऐप Solution Pharmacy डाउनलोड कीजिए, वहाँ नोट्स अवेलेबल है। हम लोग नेक्स्ट क्लास में मिलते हैं। Till then thank you so much.